आगार लाप दोस्तों आजकेस वीडियो में बात करने वाले हैं 30,00,00,00 अब जब मैं 30,00,00,00 अवेलिबल जॉब्स की बात करता हूं तो आप समझी गए होंगे कि मैं कौन से country की बात कर रहा हूँ जी हाँ दोस्तो, मैं बात कर रहा हूँ Australia की और कैसे आप Australia में जाकर के job ढूंड करके वहाँ जाकर के काम कर सकते हैं वीजा बगेरा कैसे ले सकते हैं ये सारी चीज़े आज के इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ अब आप में से बहुत सारे लोग ये सोच रहे होंगे कि Australia में कहा पॉसिबल है वीजा लेना Australia में काम करना अलावड ही नहीं है बाहर के लोग अलावड ही नहीं है मैं मानता हूँ दोस्तो कि Australia में ये सब अलावड नहीं था पहले प्रोसेस जो है बहुत जादा हाड हुआ करता था लेकिन COVID आया COVID ने दुनिया भर के देशों को ऐसा हिला करके रख दिया और उसके बाहत सभी बड़े देशों में ऐसी labor shortage पड़ी दोस्तो कि वहिया उनको भी अपने immigration rules को थोड़ा soft करना पड़ा और वो भी allow करने लगे कि बाहर के foreign workers वहाँ जाकर के काम करने लगे इसलिए अभी जो labor market shortage पड़ी है उसके लिए आप भी जाकर के काम कर सकते हैं अभी immigration के rule एकदम change हो चुके हैं दोस्तो यहां तक कि student visa holder भी वहाँ पर unlimited hours के लिए काम कर सकता है मैंने आपको 50 बर website के बारे में बताया है मैंने आपको 50 बर तरीका बताया है कि कैसे आप jobs के लिए apply कर सकते हैं लेकिन आप हर बार मेरे से same question पूछ पूछ के मेरी जान चूछ जाते हैं कि sir please sir website बता दो कोई मेरे पास आता है सीवी और कोविलेटर बनवाने के लिए सीवी और कोविलेटर बनवाता है फिर बोलता है sir website बतातो cleaner की job, construction की jobs, housekeeping की jobs, nurses की job, kitchen helper की jobs, waiters की jobs हर category में jobs available है और हर category की jobs के लिए आप apply कर सकते हैं बहुत आसानी से इसलिए वीडियो के इन तक बने रहना और वीडियो पर पसंद आए तो वीडियो को like करें, share करें और channel को subscribe करना मत भूलना दोस्तो साथ ही जिन jobs के बारे में बहुताने वाला हूं उनके लिए चाहिए होगा आपको एक Australian format का CV और cover letter अगर आपके पास अभी तक CV और cover letter नहीं है तो मैं बस आपको इतना ही बोलूँगा कि जल्दी से CV और cover letter बनवा लीजिए या फिर खुद बना लीजिए हमारे पास ऐसा नहीं है कि हमसरी बनवाइए हमसरी बनवाइए किसे और professional से बनवाइए लेकिन professional से बनवाइए का मैं इतना बोलूँगा में आठ से दस लाग रुपए तक आप कमा सकते हैं अगर आपको क्लीनर की जॉब मिल जाती है ऐसा कोई employer मिल जाता है जिसको बहुत ज़्यादा ज़रुवत है क्लीनर की और उसके लिए आप काम करते हैं तो आठ से दस लाग रुपए आपके कहीं नहीं गए ना बताता हू कि आप देख सकते हैं इस वक्त मैं सीक ऑस्रेलिया की ओफिसल वेबसाइट पर हूँ वैसे तो सीक के ग्लोबल प्लाफोर्म है यहां से आप अलग-अलग मतलब कंट्रीज की जॉब के लिए अपलाई कर सकते हैं यहां पर इतनी सारी जॉब्स अवेलिबल हो जाएंगे कि माता घूम जागा कि कौन सी जॉब सेलेक्ट करें और किस जॉब के लिए अपलाई करें आप देखिए स्क्रॉल करते रहिएगा स्क्रॉल करते रहिएगा और आपके पास मतलब कमी नहीं होगी जॉब्स की यहां स्कूल में क्लीनर्स की जॉब है दोस्तों यहां पर ऑफिस आप जोब के लिए करना क्या है अगर आप जॉब की लिए करना क्या है तो आपके पास कौन-कौन से documents होने चाहिए क्या-क्या qualifications होनी चाहिए भिब् investigations जोनी चएए सारी कि सारी like शूख है यह ऐसवा पर देहनी मिल जाएंगी और in details के थ्रू जो है आप अराम से किसी भी जॉब के लिए अपलाई कर सकते हैं लेकिन आपको बस यह सजेस्ट करूँगा कि जिन डीटेल से जिन जॉब से आपके अपलाई करने के लिए आपको सिंपली लाल कलर का अपलाई बटन उस पे क्लिक कर लेना दोस्तो और मैं आपको बता दू कि यहां से आप अलग-अलग यहां अपने की सब्सक्राइब है लेकिन आपको यहां और आपको यह प्रीटेल सही तरीके से भर लेनी यह दोस्तो और अच्छे से भर लेनी और आपको इसी ताइब के चार पाँच पैजेस मिलेंगे जिसमें आप से सवाल पुछे जाएंगे कि क्या आपको ढूस्ट्रेलिया में रहने के लिए lrights हैं क्या आपके पास वीजा है, Work Permit का प्रूफ दे सकते कृ नहीं दे सकते हो, Vaccination का प्रूफ दे सकते को नहीं दे सकते हो, Pulis Verification Certificate है के नहीं है, आप जुख सकते हो, काम कर सकते हो, बैठ सकते हो, दो गंटे खड़े रह सकते हो, यही सारी की सारी details आप से पूछी चाहेंगी, जो normal details है, आपके काम से related, आपके पास Australian driving license है की नहीं है, आपको इन सारी चीजों का जवाब दे दिना है, अगर उनको लगेगा कि आपके application में dumb है, दोस्तों अगर उ apply ज़रूर आएगा, क्योंकि मैं आपको दिखाने के लिए apply करता हूं, दोस्तों, मुझे replies आते हैं, मुझे responses आते हैं, हर जगा से responses आते हैं, तो इसलिए आपको ध्यान देना है, आपको सारी की सारी details भर लेनी है, आपको अपनी monthly, annually आप से पूछी जाएगी, आपर income, hourly income प आपको पूछा जाएगा, कि भई आपको जॉब के बारे में कहां पता चला, तो वो सारी details फिल करने के बाद, आपको declaration पे click करके submit करते ना है, और submit करने के बाद, आप देख सकते हैं, आप लिए application has been submitted successfully, यानि कि आपने इस job के लिए apply कर दिया है, और seek पे जितनी भी cleaners की job available आप सब ही jobs के लिए apply कर सकते हैं, अगर आपके experiences, qualifications match करते हैं, तो बस जाएए अलग-अलग websites पे आपको redirect कर दिया जाएगा, और अलग-अलग websites से आप आसानी से job के लिए apply कर सकते हैं, मातर 5 मिनिट लगेंगे दोस्तो एक application में, तो देखा दोस्तो, आप finally मैंने आपको एक calculator होना चाहिए, CV calculator नहीं है, तो हमें contact कर सकते हैं, हमें contact कीज़े जल्दी से जल्दी, wait मत कीज़े, तो दोस्तो ये था हमारा आज का वीडियो, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो, तो वीडियो को लाइक करें, शेर करें, और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले साथ ही हमारे दूसरे चैनल, Public Engine 2.0 को जल्दी से जाकर चेक आउट कर लें, और वहां की वीडियो भी लाइक शेर करें, आज के लिए इतना ही मिलते हैं, आगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, अब तक के लिए, बाई बाई